Hello friends, I am Tanisha Gangrade and you are watching TG Agri. आज हम स्टेटिस्टिक्स के lecture थ्री में बात करने वाले हैं Median के बारे में। तो सबसे पहले आज हम इसमें पढ़ेंगे अबाउट Median कि Median क्या होता है, Median के क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, उसमें हम कैसे कैलकुलेशन करते हैं अगर हमारे पास अनग्रुप्ड डाटा है और अनग्रुप्ड में भी अगर एन ऑड है, एन इवन नंबर में है। ग्रुप्ड डाटा में हम देखेंगे discrete series and continuous series के क्वेश्चंस को हम किस तरीके से सॉल्व करते हैं। और लास्ट में हम बात करने वाले हैं merits and demerits of median के बारे में कि क्या इसके Merits एंड Demerits होते हैं। तो ये सभी टॉपिक आज हम अपने वीडियो में कवर करेंगे, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं, पर उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे Median के बारे में कि Median होता है क्या है। देखिए Median समझ में आ रहा है आपको टर्म से कि हम यहाँ बात करते हैं मिडिल वैल्यू ऑफ सीरीज की। देखिए सपोज आपके पास एक कोई भी सीरीज दी हुई है और अगर आपसे पूछा जाए कि उसका Median बताइए, तो देखिए आप सबसे पहले क्या करेंगे, आप उस सीरीज को आप उसको हम असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करते हैं या फिर हम उसे डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करते हैं। और ऑर्डर में अरेंज करने के बाद उस सीरीज़ की जो मिडिल वैल्यू होगी उसे ही हम क्या कहते हैं, Median कहते हैं। ठीक है, यहाँ पे क्या होता है, जो Median के इधर जो ऑब्जर्वेशन है, ठीक है, जो उसके राइट हैंड में ऑब्जर्वेशन है और जो उसके लेफ्ट हैंड में जो ऑब्जर्वेशन है वो इक्वल रहेंगे। क्यों? क्योंकि ये हम उसके पोजीशन की बात कर रहे हैं कि अगर वो बीच में रहेगा तो obviously the right hand is equals to the observations of left hand. Okay, अब देखिए हमने यहाँ पे किस चीज़ की बात करी, उसकी पोजीशन की बात करी कि वो है कहाँ, इस वजह से हम उसको पोजिशनल एवरेज भी कहते हैं। ठीक है, क्योंकि हमने मीन में कभी भी उसके पोजीशन की बात नहीं करी, Median में ही हम उसकी पोजीशन की बात करते हैं, इसलिए हम उसे पोजिशनल एवरेज भी कहते हैं। ठीक है, अब हम आगे बात करेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Median के बारे में। देखिए सबसे पहले है कि हमने बात करी कि Median के बारे में अभी हमने इतना डिस्कस किया, आप मुझे बताइए कि कभी भी हमने इसके साइज़ के बारे में डिस्कस किया कि ये कितना बड़ा है या कितना छोटा है? नहीं, हमने सिर्फ इसकी पोजीशन की बात करी। तो फर्स्ट इसका कैरेक्टरिस्टिक ये होता है कि ये साइज़ ऑफ आइटम से अफेक्टेड नहीं होता है। ठीक है, सेकेंड इसका कैरेक्टरिस्टिक है, देखिए the sum of deviation of item from median is minimum. देखिए यहीं पे हमने जब मीन के कुछ प्रॉपर्टीज की बात करी थी तो हमने क्या देखा था कि the sum of deviation of item from mean क्या होता था, जीरो होता था। पर यहाँ पे sum of deviation from median क्या होता है, यहाँ पे मिनिमम होता है। हमने मीन, मीन के जब हमने प्रॉपर्टीज डिस्कस करी थी तब हमने इस प्रॉपर्टी को बहुत अच्छे से समझा भी था। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं कि Median एक ऐसा आ, बोल सकते हैं मेजर है central tendency का जो क्वालिटेटिव डेटा के साथ डील करता है, ठीक है। इसके पहले हमने मीन देखा, वो भी क्वालिटेटिव डेटा के साथ डील नहीं करता। Median is the only measure which deals with the qualitative data, okay. उसके बाद जब भी सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं, ठीक है, तो सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन में मीन और Median हमेशा इक्वल होते हैं, है ना। उसके बाद Median का कभी भी अलजेब्रिक ट्रीटमेंट पॉसिबल नहीं होता, पर मीन का अलजेब्रिक ट्रीटमेंट पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि हम उसमें क्या करते हैं, हम उसमें कंपोजिट मीन निकाल पाते हैं, इसलिए उसका अलजेब्रिक ट्रीटमेंट पॉसिबल है, पर Median में अलजेब्रिक ट्रीटमेंट पॉसिबल नहीं होता। तो ये बात हमने करी कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Median के बारे में। अब हम बात करेंगे कैलकुलेशंस ऑफ Median की, जिसमें हम कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। अब इसमें मैंने आपको बताया था कि हम दो टाइप के न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। हम देखेंगे अनग्रुप्ड डेटा के क्वेश्चंस को हमको कैसे सॉल्व करना है और ग्रुप्ड डेटा के क्वेश्चंस को हमें किस टाइप से सॉल्व करना है। देखिए, अनग्रुप्ड डेटा में भी हमारे पास दो कंडीशंस है कि अगर आपको ऑड नंबर ऑफ वैल्यूज है तो आपको Median कैसे निकालना है, अगर इवन नंबर ऑफ वैल्यूज है तो आपको Median कैसे निकालना है। देखिए, सपोज अगर ऑड नंबर ऑफ वैल्यूज है तो जैसे आपके पास वैल्यू दी है टू, वन, फोर, फाइव, है ना, और थ्री। तो मैंने आपको क्या बताया, आपको क्वेश्चन है कि बताइए इसका Median निकालिए। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले क्या करते हैं, हम इसको अरेंज कर लेंगे वन, टू, थ्री, फोर और फाइव, ठीक है। अब देखा क्या है, ये ऑड नंबर है, तो ऑड नंबर में जो मिडिल वैल्यू होती है ना, वही क्या होता है, उसका Median होता है, ठीक है। पर वहीं पे अगर इवन नंबर है, जैसे देखिए सपोज अपने पास है one, two, three, four, five and six, ये अपने पास इवन नंबर ऑफ वैल्यूज है, तो इसमें अपन देखते हैं दो मिडिल वैल्यू, दो मिडिल वैल्यू कौन सी है, three and four, we have two middle values. Three और फोर में अपन क्या करेंगे, इनका पहले मीन निकालेंगे, तो थ्री प्लस फोर अपॉन में टू, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, थ्री पॉइंट फाइव आएगी। अब थ्री पॉइंट फाइव कहाँ लाई कर रहा होगा, थ्री और फोर के बीच में, तो इसका Median क्या हुआ, थ्री पॉइंट फाइव, है ना। तो आप देखिएगा कि अगर हमारे पास ऑड वैल्यू है तो हम डायरेक्टली निकाल सकते हैं, और अगर हमारे पास इवन नंबर ऑफ वैल्यूज है तो हमें पहले दो मिडिल टर्म्स का मीन निकालना पड़ेगा और उसका मीन ही क्या कहलाता है, Median कहलाता है, ठीक है। तो ये हमने बात करी जब हमको सिंपली निकालना हो, बट अगर हमें फॉर्मूले से क्वेश्चन सॉल्व करना है तो देखिए हम क्या करते हैं। जब हमारे पास n number of values odd है तो Median का फॉर्मूला होता है n प्लस वन अपॉन में टूथ वैल्यू। अब क्या टूथ वैल्यू का क्या मतलब है, इसको अभी हम आगे देखते हैं, ठीक है। अब देखिए हमारे पास सबसे पहला एग्जाम्पल है, क्या है, if the weight of sorghum ear heads are 45, 60, 48, 100, 65 gram, कैलकुलेट द Median. तो मैंने आपको बताया था सबसे पहले क्या करना है, हमें इसको अरेंज करना है। असेंडिंग ऑर्डर में भी कर सकते हैं, डिसेंडिंग ऑर्डर में भी कर सकते हैं। फिर हम क्या देखेंगे, या स्मॉल एन, एन क्या होता है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस। तो टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितने हैं, फाइव। देखिए गिनते हैं, one two three four and five. तो एन कितनी की वैल्यू क्या आ गई, फाइव। ठीक है, अब हम इसको अपने फॉर्मूले में रखते हैं, एन प्लस वन अपॉन में टूथ वैल्यू, तो फाइव प्लस वन अपॉन में टूथ का आंसर आया थर्ड। अब देखिए इसका जो Median है वो थ्री नहीं है या थर्ड नहीं है, इसका मतलब है थर्ड वैल्यू का मतलब है कि आपके पास ये जो आपके पास आपकी जो वैल्यूज है या जो आपकी सीरीज है उसकी जो थर्ड वैल्यू है, अब यहाँ पे थर्ड वैल्यू क्या हुई सिक्सटी है ना, तो आपका Median क्या हुआ सिक्सटी। आया आपको समझ में कि एन प्लस वन अपॉन में टूथ वैल्यू का क्या मतलब है कि जब भी आप इसको सॉल्व करेंगे, जो भी इसकी जो भी वैल्यू आएगी एक्स वाई जेड जितने जो भी वैल्यू आएगी उस वैल्यू को आप अपनी सीरीज में देखेंगे और वो जो भी नंबर का जो भी नंबर होगा वही उसका Median होगा। जैसे हमने यहाँ थर्ड वैल्यू देखी, अब इस सीरीज में थर्ड वैल्यू कौन सी है सिक्सटी, तो सिक्सटी ही क्या हुआ इसका Median हुआ। ठीक है, तो ये बात करी हमने कौन सा, अगर हमारे पास नंबर ऑफ वैल्यूज क्या है ऑड है। ठीक है, अब हम बात करेंगे कि अगर हमारे पास नंबर ऑफ वैल्यूज इवन है तो हम क्या करते हैं। देखिए अगर हमारे पास नंबर ऑफ वैल्यूज इवन है तो हम क्या करते हैं, एवरेज निकालेंगे। किस किस के बीच का एवरेज निकालते हैं, एन अपॉन टू का and n upon two plus one value का। अब आपको शायद समझ में नहीं आया होगा, हम एग्जाम्पल से सॉल्व करेंगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। देखिए यह हमारे पास क्वेश्चन है, if the sorghum ear heads are five, forty eight, sixty, sixty five, sixty five and hundred grams, calculate the median. ठीक है, तो सबसे पहले हमने देखा एन, एन निकाल लिया। ठीक है, एन क्या है one two three four five six, okay, तो एन की वैल्यू तो हमें मिल गई सिक्स। अब हमें निकालना है Median, तो हम क्या करते हैं दोनों का एवरेज ले लेंगे, है ना, एन अपॉन टू का एवरेज ले लेंगे तो six by two third value है ना, उसके बाद एन अपॉन में टू प्लस वन वैल्यू, इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो इसका आएगा फोर्थ वैल्यू। अब देखिए आप, हमारी थर्ड वैल्यू क्या है, थर्ड वैल्यू है हमारी सिक्सटी और फोर्थ वैल्यू क्या है हमारे पास सिक्सटी फाइव, तो sixty plus sixty five divided by two करा हमने, उसका एवरेज ले लिया तो हमारे पास आंसर क्या आया सिक्सटी टू पॉइंट फाइव ग्राम। इसका मतलब क्या है कि जो हमारा Median हो रहा होगा वो इन दोनों के बीच में कहीं ना कहीं लाई कर रहा होगा। ठीक है, तो अगर आपको इवन नंबर में अगर वैल्यूज दे दी है और अगर आपको फॉर्मूले से सॉल्व करना है तो आपको इस टाइप से आप आपके क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं ग्रुप्ड डेटा की। देखिए अभी हमने अनग्रुप्ड डेटा की बात करी है ना, अब हम ग्रुप डेटा की बात करते हैं। ग्रुप डेटा में क्या होता है, ग्रुप डेटा का मतलब ही है कि जो आपके वैल्यूज है ना वो फ्रीक्वेंसी के साथ एसोसिएटेड है। अब इसमें भी दो टाइप के होते हैं, एक होती है डिस्क्रीट फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन और दूसरा होता है कंटिन्यूअस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन।
अब तो ये हमने बात करी ग्रुप डेटा में कि कितने दो टाइप्स के होते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी की, कि क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी क्या होता है। देखिए यहाँ पे हम सिर्फ डेफिनेशन पढ़ते हैं, फिर क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी कैसे निकालते हैं वो हम आगे क्वेश्चन में सॉल्व करेंगे। देखिए cumulative frequency of each class is the sum of the frequency of the class and the frequency of the previous class. अब हम इसको आगे क्वेश्चन में सॉल्व करेंगे ताकि आपको इजीली समझ में आ जाएगा। अब हम सबसे पहले बात करते हैं डिस्क्रीट सीरीज के क्वेश्चन की, फिर हम बात करेंगे कंटिन्यूअस सीरीज की। तो देखिए अगर आपको डिस्क्रीट सीरीज का क्वेश्चन सॉल्व करना है तो आपकी क्या क्या स्टेप्स होगी। सबसे पहले तो आप क्या करेंगे, डेटा को असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप होती है कि हम सिंपल फ्रिक्वेंसीज को उसकी क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी में कन्वर्ट कर लेंगे। उसके बाद हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, कौन सा, m is equals to that median is equals to size of n plus one upon में टूथ आइटम, ठीक है। जहाँ पे m is equals to median होता है और n is equals to total of frequencies, sum total of frequencies, ठीक है। अब उसके बाद जब हमने ये फॉर्मूला अप्लाई करा, अब फॉर्मूला अप्लाई करने के बाद हम देखते हैं कि जो हमारी वैल्यू है वो क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी में कहाँ लाई कर रही है। उसके बाद हम Median निकालते हैं। देखिए अभी हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको इजीली समझ में आएगा। चलिए देखते हैं। तो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, find out the median from the following data. क्या है हमारे पास डेटा, देखिए एक्स मार्क्स है हमारे पास और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हमने यहाँ लिख लिए, ठीक है। उसके बाद हम क्या करते हैं, हमें निकालना है क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी। देखिए क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी का मतलब देखिए क्या होता है, मैं आपको बताती हूँ। जैसे पहले इसको निकालना बताती हूँ, फिर क्या होता है वो निकालती बताती हूँ कि 40 स्टूडेंट्स को टू, सॉरी 40 मार्क्स कितने स्टूडेंट्स को आए हैं, दो स्टूडेंट्स को आए हैं। तो जो फर्स्ट वैल्यू होती है ना, फर्स्ट वैल्यू की फ्रीक्वेंसी और उसकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी इक्वल होती है, ठीक है। देखिए यह 2 और इसकी भी फ्रीक्वेंसी क्या है, 2 होती है, ठीक है। अब उसके बाद से फर्स्ट के बाद से जितनी भी फ्रीक्वेंसी होती है उसको कैसे निकालेंगे, जैसे जो प्रीसीडिंग या प्रीवियस फ्रीक्वेंसी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को इस फ्रीक्वेंसी से हम प्लस कर देंगे। कैसे, तो टू प्लस थ्री फाइव हुआ, देखिए टू प्लस थ्री फाइव हुआ। अब अगर आपको थर्ड क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालना है तो क्या करोगे कि जो सेकेंड की क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है और हमारी जो थर्ड की फ्रीक्वेंसी है उनको प्लस कर दोगे। कैसे प्लस कर दोगे, फाइव प्लस सेवन कितना होगा, ट्वेल्व, है ना। अब नेक्स्ट ऐसे निकालना है तो निकालते जाओगे कि eight plus twelve twenty, twenty plus ten thirty, thirty plus twelve forty two, forty two plus fourteen fifty six और fifty six plus sixteen seventy two. देखिए तो क्या होता है, ये जो हमारी लास्ट में फ्रीक्वेंसी आती है वो टोटल नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसीज हमेशा क्या होती है, इक्वल होती है। तो जैसे हमने सबसे पहले क्या करा था, हमने सबसे पहले उसको ऑर्डर में अरेंज करा। ऑर्डर में अरेंज करने के बाद हमने उसकी फ्रिक्वेंसीज निकाली, फिर हमने क्या करा, सभी टोटल नंबर ऑफ फ्रिक्वेंसीज को प्लस कर दिया और सम ऑफ द फ्रीक्वेंसी क्या आया, 72। अब हम क्या करेंगे, इसको फॉर्मूले में रखते हैं। हमारा फॉर्मूला क्या है Median का, size of N plus one upon में टूथ आइटम। एन क्या है हमारा 72, तो 72 प्लस वन अपॉन में टूथ। तो अब इसका सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आएगा 36.5 आइटम। अब देखिए सबसे पहले मैं आपको समझाती हूँ कि ये क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी होता क्या है, तो आपको इजीली समझ में आएगा। देखिए अब इन्होंने सबसे पहले देखिए कि क्या बोला है कि स्टार्टिंग के दो बच्चों को 40 मार्क्स आया है, मतलब स्टार्टिंग के दो बच्चों को 40 मार्क्स आया है। अब वो क्या बोल रहे हैं, उसके बाद के तीन बच्चे है ना, तो ये 3 4 5, इनके बच्चों को ये बाद के तीन बच्चों को कितने मार्क्स आए हैं, 41, और इनको कितने आए हैं, 40 मार्क्स आए हैं। तो देखिए इनकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी भी कितनी हो गई, 1 और 2। और क्या नेक्स्ट बोला है, बाद के तीन बच्चे, तो वो बाद के तीन बच्चे कहाँ पे खत्म हो रहे हैं, 3। जैसे अब गिनो ना आप, 1 2 3 4 5, ठीक है। तो इसकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी क्या हो गई, 5 की, मतलब वो कहाँ पे एंड हो रहा है, है ना। तो उसकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, 5 होती है। अब आप मुझे बताइए वो क्या बोल रहे हैं, 36.5 आइटम। अब 36.5 आइटम कहाँ होगा, ऑब्वियसली 30 के बाद जितने भी आए होंगे वही होंगे, तो 30 और 42 के बीच में आएगा, और 30 और 42 के बीच में आप देखिए क्या है, 45 है, ठीक है। तो उसका Median क्या होगा, 45 होगा। साइज ऑफ आइटम क्या होगा, 45, तो Median भी क्या हुआ, 45 होगा, ठीक है। तो ये बात हमने करी कि जब हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो हमें किस टाइप से क्वेश्चंस सॉल्व करना है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं calculation of median in continuous series की। अगर आपको कंटिन्यूअस सीरीज के क्वेश्चंस दे दिए तो आप किस टाइप से सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हमारा स्टेप वही होता है कि हम उसको असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे। अरेंज करने के बाद अगर आपको इंक्लूसिव सीरीज में क्वेश्चन दिए हैं तो आप उसको एक्सक्लूसिव सीरीज में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी निकाल लेंगे। उसके बाद हम फॉर्मूला लगाएंगे एन बाय टू आइटम का, जिससे हमें साइज पता पड़ जाएगा। फिर हम Median क्लास डिटरमाइन करेंगे कि वो Median कहाँ लाई कर रहा है, ठीक है। तो देखिए कंटिन्यूअस सीरीज का फॉर्मूला थोड़ा बड़ा होता है, इसको याद रखने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है, पर अगर आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको इजीली याद हो जाएगा। तो देखिए median is equals to L one. L one क्या है, lower limit of median group.
plus I upon में F. I is difference between lower and upper limits, F is frequency of median group, M क्या है Median नंबर और सी एफ क्या है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। ठीक है, तो अब हम आगे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। चलिए अब हम देखते हैं कि कंटिन्यूअस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के क्वेश्चन हमें किस टाइप से सॉल्व करना है। हमारे पास यहाँ क्वेश्चन है, क्वेश्चन है हमारे पास from the following table find out the value of median. हमारे पास एक टेबल दे दिया है जिसमें हमें Median हमको फाइंड करना है। अब देखिए यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स दे दिए कि फाइव स्टूडेंट्स को जीरो टू टेन के बीच में मार्क्स आए हैं, टेन स्टूडेंट्स को टेन टू ट्वेंटी के बीच में मार्क्स आए हैं। तो हमने बताया था सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम उसको ऑर्डर में अरेंज करते हैं। अरेंज करने के बाद हम क्या करेंगे, उनकी क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी निकालेंगे। मैंने आपको बताया था कि जो फर्स्ट वैल्यू होती है, ठीक है, फर्स्ट वैल्यू में फ्रीक्वेंसी हमेशा क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी के इक्वल होती है, है ना। अब जैसे जीरो टू पाँच बच्चों को जीरो से दस मार्क्स आए तो इसकी फ्रीक्वेंसी और क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हमेशा क्या है, इक्वल। मतलब फर्स्ट वैल्यू की फ्रीक्वेंसी और क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी इक्वल रही, पर उसके बाद कैसे फ्रीक्वेंसी निकालना है वो भी मैंने आपको बताया था कि उसके बाद के अगर हमको क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालना है तो हमें ऐड करना पड़ता है। जैसे ten plus five fifteen, fifteen plus fifteen thirty, इस टाइप से जब आप ऐड करते जाते हैं तो आपके पास क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसीज आ जाती है। टोटल नंबर ऑफ जब हमने फ्रीक्वेंसी निकाला, ठीक है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालने के बाद हम क्या करते हैं, जितने भी यहाँ फ्रीक्वेंसी है उनको हमने ऐड कर दिया। ऐड करने के बाद एन की वैल्यू क्या है हमारे पास, फिफ्टी आई। ओके, अब हम नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं। अब हमको क्या करना है, Median का साइज निकालना है या बोल सकते हैं, है ना। तो कैसे निकालते हैं, m is equals to size of of N upon में टूथ आइटम। एन की वैल्यू क्या है, फिफ्टी, तो फिफ्टी डिवाइडेड बाय टू करा, आंसर क्या आया, ट्वेंटी फिफ्थ आइटम। अब बताइए ट्वेंटी फिफ्थ आइटम कौन से ग्रुप में लाई कर रहा होगा, तो ऑब्वियसली वो फिफ्टीन और थर्टी के बीच में लाई कर रहा होगा, तो उसकी वैल्यू क्या आएगी या कौन सा ग्रुप आएगा, ट्वेंटी से थर्टी, ये जो हमारा थर्ड ग्रुप है वो आएगा। ओके, अब हम देखते हैं कि इसको किस फॉर्मूले में रख के सॉल्व करना है। तो median is equals to L one plus I upon में एफ एम माइनस सी, इस फॉर्मूले में रखेंगे तो आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे। देखिए एल वन क्या है, इसकी लोअर लिमिट, तो देखिए इस ग्रुप की लोअर लिमिट क्या है, ट्वेंटी, तो आपने ट्वेंटी रख दिया। आई क्या होता है, इन दोनों के बीच का इंटरवल है ना, तो थर्टी माइनस ट्वेंटी करोगे तो कितना आएगा, टेन, तो यहाँ हमने टेन रख दिया। उसके बाद बोला है एफ फ्रीक्वेंसी, देखिए इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, फिफ्टीन है, तो फिफ्टीन रख दिया। उसके बाद बोला है एम माइनस एम माइनस सी। तो एम क्या होता है, एन अपॉन में टू को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करते हैं। और ये क्या आया अभी हमने देखा 25, तो 25 उसके बाद हमारे पास सी और क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कितनी है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हम हमेशा उसके ऊपर वाली क्लास के देखते हैं, तो वो क्या है, 15 है। तो इस तरीके से जब हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा 26.67 मार्क्स। ठीक है, तो आप कंटिन्यूअस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के क्वेश्चन इस टाइप से सॉल्व कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे Median के Merits की। इसके क्या Merits होते हैं कि ये कभी भी एक्सट्रीम वैल्यूज से इन्फ्लुएंस नहीं होता। क्यों? क्योंकि ये एक पोजिशनल एवरेज है। ठीक है, हम अगर ओपन एंड इंटरवल से तब भी हम Median कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, हमने मीन में देखा था कि अगर ओपन एंड क्लासेस है तो हम कभी भी मीन कैलकुलेट नहीं कर सकते, पर अगर ओपन एंड इंटरवल्स है तो हम Median ज़रूर कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर हमारे पास डेटा इनकम्प्लीट है फिर भी हम Median कैलकुलेट कर पाएंगे। ओके, अब हम बात करेंगे डीमेरिट्स ऑफ Median के बारे में। तो डीमेरिट्स क्या है कि अगर कोई भी स्लाइट चेंजेस होते हैं ना सीरीज में, तो Median की वैल्यू में एक बहुत ही बड़ा ड्रास्टिक चेंज आ जाता है। ठीक है, ये इसका हम फर्दर मैथमेटिकल ट्रीटमेंट नहीं कर पाते और ये कभी भी ऑल ऑब्जर्वेशंस की बात नहीं करता है। ठीक है, तो इस वीडियो में हमने देखा Median के बारे में कि Median क्या होता है, क्या उसकी प्रॉपर्टीज है, उसके कैलकुलेशंस को हमें कैसे सॉल्व करना है, और लास्ट में हमने बात करी merits and demerits of median के बारे में। फ्रेंड्स, अगर आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, तो आप हमें यूट्यूब पर कमेंट कर सकते हैं। आप हमारे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं, जिसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी है। साथ ही आप हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। सो आई होप आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं, पर उससे पहले stay healthy and stay happy. Thank you.